दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा कि क्वार्टर थर्ड के जब नंबर शो हो रहे थे, जब बहुत सारी कंपनियों ने BONUS का अपडेट दिया था। अब धीरे धीरे कर करके सभी कंपनियां क्या कर रही है, अपनी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट सामने रख रही है, ठीक है। तो ऐसी कुछ दोस्तों इस कंपनी की भी देखने को मिली है। और उसके साथ ही देखा जाए तो STOCK में आज 20% का धमाका देखने को मिला, 20% STOCK भागा दोस्तों, इतनी खुशी हमें देखने को मिली। और सबका पसंदीदार ये STOCK देखा जाता है, ठीक है। पसंदीदार अगर देखा जाए तो लगभग 80 से 85% इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में STOCK मिलता है, ठीक है। और BONUS देने जा रहा है, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो देखते हैं इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन कैसी है और क्या रिकॉर्ड डेट हमें देखने को मिल रही है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं उस कंपनी की सबसे पहले फंडामेंटल कंडीशन को चेक करने। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये कंपनी खाली आपको एनएसई पे लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। इस कंपनी का मार्केट कैप है 11,811 करोड़ का। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे तो 55.6 का, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखेंगे तो 8.58% का, रिटर्न ऑन इक्विटी 5.89% का, बुक वैल्यू देखिए, साथ में करेंट मार्केट का प्राइस देखिए, उसके साथ ही बावन बिग का ही बावन बिग का लो देखिए, ठीक है, और फेस वैल्यू देख के चलिए, ठीक है। यहाँ से शुरुआत बहुत इंटरेस्टिंग। साथ में देखिए कुछ टेक्निकल एनालिसिस, जैसे डीएमए लगे हुए हैं 200 डीएमए और 50 डीएमए, ठीक है, मतलब 50 दिन का डाटा और 200 दिन का डाटा। तो आप देख सकते हो कि ये STOCK 200 डीएमए के तो आसपास आया ही नहीं था इस प्रेशर भरे मार्केट में भी, जहां पर उसका इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट था वहीं से गिरा, नीचे आया, वहां से गिर के इसने दोस्तों 250 डीएमए का जो लेवल था 50 दिन का वो ब्रेक किया था 2000 का, ठीक है। उसके साथ ही उसने जब रिकवरी की ना तो एक सिंगल डे में उसने 2500 रुपये का लेवल भी ब्रेक कर दिया। ये बहुत बड़ी बात हमें देखने को मिली है इस STOCK से रिलेटेड, ठीक है। अब देखते हैं इस STOCK के अंदर कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव क्वालिटीज़। तो जैसे कि आप देख के चल सकते हो, यहाँ पर देखने को मिलेगा कि company is almost debt free, ठीक है। उसके साथ ही आप देख सकते हो कि कंपनी का जो हेल्थ मतलब डिविडेंड है देने का तरीका वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे कि कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ हमें देखने को मिलता है वो थोड़ा पुअर देखने को मिलता है, बताया जा रहा है फाइव ईयर, पास्ट 5 ईयर, ठीक है। उसके साथ ही company has a low return on equity, last 3 year का अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे इक्विटी का तो वो थोड़ा सा परेशान करने लायक है, ये ऐसा कुछ नेगेटिव पॉइंट में अपडेट किया गया है। और तीसरा नेगेटिव पॉइंट ऐसा बताया गया है कि कंपनी का जो इंक्रीजमेंट होना चाहिए कम दिन में, ठीक है, तो थोड़ा ज़्यादा दिन में हो रहा है, तो ऐसा कुछ परेशानी का कारण हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है।
उसके साथ ही अगर हम देखें क्वार्टरली रिजल्ट, तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट क्या है हम ये देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो पेंडेमिक यहाँ, यहाँ पर आया था जून 20 में, ठीक है। उसके पहले का आप सेल्स ग्रोथ देख सकते हो, फिर सेकेंड वेव आया था, ठीक है, जब सेल्स ग्रोथ देख सकते हो, सेकेंड वेव का सेल्स ग्रोथ देख सकते हो और दिसंबर क्वार्टर का सेल्स देख सकते हो, ठीक है। उसके साथ ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट आप कंपेयर कर सकते हो क्वार्टर टू क्वार्टर, सेल्स कम हुई है, ठीक है, तो प्रॉफिट भी थोड़ा सा हमें कम देखने को मिला है। ये ऑपरेटिंग है, तो नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो नेट प्रॉफिट में भी हल्की सी हमें गिरावट देखने को मिलेगी। और अगर आप ईपीएस से भी कंपेयर करते हैं तो ईपीएस से भी आप कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। उसके साथ ही यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस अगर हम साल भर का परफॉर्मेंस देखें तो मार्च 2010 में देखिए पूरे साल भर में कंपनी ने चार सौ चौंसठ करोड़ की सेल्स की थी। ग्यारह में बढ़ के आई, बारह में भी ये सेल्स बढ़ के आई, लेकिन तेरह में परफॉर्मेंस कम हो गया था, चौदह में फिर कम हो गया था, लेकिन पंद्रह से फिर रिकवरी आई, सोलह में फिर जोरदार रिकवरी, लेकिन सत्रह में फिर गिरावट, फिर अठारह में रिकवरी, फिर उन्नीस में गिरावट, ठीक है, फिर बीस में गिरावट और फिर इक्कीस में रिकवरी, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखेंगे तो ऊपर नीचे ही हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा है, साथ में नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट भी देख के चल सकते हो कितना इंटरेस्टिंग है इस साल का मार्च 2021 का। और ईपीएस देखिए बत्तीस रुपये अठारह पैसे के आसपास का ईपीएस, ये पूरे साल भर का परफॉर्मेंस है, ठीक है, तो आप देख सकते हो। उसके साथ ही अगर हम देखें परसेंटेज वाइज तो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है 10 साल पहले 2% था, 3 साल पहले 2% माइनस में था और अभी 26% है, ठीक है, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट ग्रोथ देखिए 10 साल पहले 4% माइनस में था, 5 साल पहले 2%, 3 साल पहले 41% माइनस में था और अभी करंट में 91% का प्रॉफिट ग्रोथ है, ठीक है। STOCK का रिटर्न देखिए लास्ट एक साल में भारी भरकम रिटर्न दिया है इस STOCK ने अपने SHARE HOLDER को, ठीक है। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग बुक देखते हैं कैसी देखने को हमें मिल रही है, तो शेयर होल्डिंग बुक यहाँ पर दोस्तों अपडेट नहीं है, ठीक है, यहाँ पर बताया जा रहा है। तो अगर आप देखा जाए दोस्तों तो बहुत ही इंटरेस्टिंग हमें यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है दोस्तों इस कंपनी के तरफ से। मतलब अगर हम फंडामेंटल कंडीशन देखें तो इस कंपनी की अच्छी है। जैसे जैसे दोस्तों कंपनी का जो सेल्स का जो पैटर्न है अभी जैसे कि 26% आपको दिख रहा है, ये और अगर बढ़ता है तो डेफिनेटली आगे भी अच्छा खासा मोमेंट हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम किसकी बात करें ये दिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले रिटर्न ऑन पैटर्न देख लेते हैं इसका। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस STOCK में आज 20% की धमाकेदार तेजी देखने को मिली, ठीक है। 20% का मतलब अपर सर्किट लग चुका था। छब्बीस सौ पचास रुपये चालीस पैसे पे STOCK क्लोज हुआ, ठीक है। लास्ट 5 दिन में देख सकते हो 25% की तेजी, लास्ट एक महीने में STOCK में साढ़े सोलह परसेंट की तेजी है। 6 महीने की मैं बात करता हूँ 115% की तेजी है। लास्ट एक साल में देखिए 353% की तेजी है। लास्ट 5 साल की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो 180% की तेजी है। और ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूं तो ये कंपनी मार्केट में दोस्तों 2017 की ही आई हुई है, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत जोरदार इसने दिया है, ठीक है। चलिए इसका रिकॉर्ड डेट देखते हैं अब।
तो यहाँ पर अगर हम पहले परफॉर्मेंस देखें तो देखिए बाईस सौ आठ रुपये सत्तर पैसे पे स्टॉक का प्रीवियस क्लोज था, बाईस सौ अठहत्तर रुपये पे ओपन हुआ, अब छब्बीस सौ पचास रुपये चालीस पैसे का इसने हाई लगाया और यही स्टॉक का ऑल टाइम और बावन बिग का हाई बन गया। और लो प्राइस देखिए मात्र पाँच रुपये नीचे ओपन प्राइस है, ठीक है। वॉल्यूम देखिए तेजी आया ना तो वॉल्यूम बहत्तर लाख बानवे हज़ार क्वान्टिटी का। आप देखिए दस मार्च दो हज़ार बाईस आज के दिन स्टॉक ने अपना बावन बिग का हाई लगाया और 25 मार्च 2021 को स्टॉक ने पाँच सौ पैंतीस रुपये का क्या लगाया था, अपना बावन बिग का लो लगाया था, ठीक है। इसके साथ ही आज का अगर डिलीवरी पैटर्न देखें तो डिलीवरी पैटर्न देख सकते हो बीस परसेंट से ज़्यादा का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी अगर आप देखेंगे तो पंद्रह लाख पंद्रह हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। साथ में कंपनी इंफॉर्मेशन पे हम देखते हैं रिकॉर्ड डेट, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न तो आपने देखा नहीं, यहाँ पर हम देखते हैं तो देखिए प्रमोटर्स के पास कुछ भी नहीं है, पूरा स्टेक पब्लिक के पास है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो रिकॉर्ड डेट आई हुई है, जैसे कि आप देख सकते हो जब कंपनी ने फाइनेंशियल रिजल्ट शो किया था आठ फरवरी को, तब इसने अपना BONUS का अपडेट दिया था। अब यहाँ पर देखिए इक्कीस मार्च दो हज़ार बाईस को क्या किया जा रहा है, यहाँ पर एक्स रेट रखा गया है, ठीक है। तो आप अगर दोस्तों इस BONUS के लिए एलिजिबल होना चाहते हो तो आपको बीस तारीख तक क्या करना पड़ेगा, इसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए डिविडेंड देखिए कितना तारीख में डिविडेंड दिया और देखिए बाय बैक भी किया था, डिविडेंड देखिए डिविडेंड का क्या प्राइस है। और यहाँ पर जो BONUS मिल रहा है ना वो टू इस टू वन के रेशियो में मिल रहा है, मतलब अगर आपके पास कंपनी का एक शेयर है तो आपको दो SHARE BONUS मिलेगा। हल्का पतला BONUS नहीं, BONUS भी दोस्तों दो गुना BONUS मिल रहा है। अगर आपके पास कंपनी के दस शेयर हैं, ठीक है, तो वो वहाँ पर कितने मिल जाएंगे आपको, बीस और मिल जाएंगे, टोटल मिला के आपके हो जाएंगे दोस्तों कितने, तीस शेयर, ठीक है। फिर ये तीस शेयर में आपको आगे धमाकेदार रिटर्न मिलेगा, ठीक है। तो एकदम धमाकेदार दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है न्यूज़, ठीक है। और अगर हम कंपनी का नाम देखें तो कंपनी का नाम है बी एस ई लिमिटेड, ठीक है। बी एस ई की अगर मैं बात करता हूँ तो बहुत ही धमाकेदार दोस्तों ये स्टॉक अपना मार्केट में रिटर्न दे रहा है अपने SHARE HOLDER को, न्यूज़ भी बहुत तगड़ा हमें दिखा रहा है, ठीक है। तो ज़रूर दोस्तों आप इस पे फोकस जमा के रखिए, ठीक है। आगे ये मोमेंटम हमें आपको बहुत ही तगड़ा देख के मिलेगा, ठीक है। तो ये था अपडेट। ये अपडेट अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।